टेहरी में दर्दनाक हाथसा स्कूल जा रही बस गहरी खाई में गिरी हाथसे में नौकी मौत चार बच्चों को किया गया एरलिफ्ट कई बच्चे कमभी रूप से खायल ये दर्दनाक खबर उत्रखंड के टेहरी गड़वाल के कांसली इलाके की है जो आपको विचलित कर देगी इन तस्वीरों की कहानी सुनेंगे तो आप काप जाएंगे तस्वीरों में दिखाई दे रही ये स्कूली बच्चों से भरी मिनी बस जिस जगा पर पल्टी पड़ी है वो गहरी खाई है और अब आप सोचिए जब ये बस इस उचाई से बेकाबू होकर इस मौत की खाई में गिरी होगी तो बस में सवार बच्चों का क्या हुआ होगा बताया जा रहा है कि बस में करीब 18 बच्चे सवार थे जिन में से 9 बच्चों की मौत हो गई हाथसे की बाद गंभी रोब से घाल बच्चों को नसदी की अस्पताल में भड़ती करवाया गया जहां उनकी तब्यत में सुधार नहीं दिखा जिसके बाद डॉक्टरों ने चार बच्चों को रिशी केस के एम्स में रिफर किया गया जिने एरलिफ्ट करके रिशी केश लाया गया बागी घायलों को नजदी की अस्पताल में भड़ती करवाया गया है जहां उनका इलास चल रहा है तो वही मौके पर SDRF की टीम राहत और बच्चावकारे में जुटी हुई है बच्चे घर से स्कूल के लिए निकले थे लेकिन अफसोस ना वो स्कूल पहुँचे और ना वो सलामत घर लोटे R9 TV के लिए आशिमा त्यागी की रिपोर्ट